Hello friends, welcome to Papa construction. इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Dwarka expressway के बारे में। Dwarka expressway का official name N H two forty eight B B है। इसे नॉर्दर्न पेरिफेरल Expressway भी कहा जाता है। Dwarka expressway की प्लानिंग 2006 में ही की गई थी और फाइनली ये एक्सप्रेसवे अगले साल यानी कि साल 2021 में कंप्लीट हो जाएगी। लगभग 30 किलोमीटर लंबे Dwarka expressway का कंस्ट्रक्शन लगभग 10,000 करोड़ रुपए के बजट से हो रहा है। ये 8 लेन का अर्बन एक्सेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे है जो दिल्ली और गुरुग्राम के बीच एक और अल्टरनेट कनेक्टिविटी प्रदान करेगी। ये इंडिया का पहला अर्बन एक्सप्रेसवे है जिसमें लगभग 4 किलोमीटर का टनल यानी कि सुरंग बनाया जा रहा है। इस वीडियो के लास्ट में India international convention and expo centre के बारे में बताऊंगा जो Dwarka expressway के किनारे बनाया जा रहा है, जो दुनिया का सबसे बड़ा कन्वेंशन एंड एक्सपो सेंटर होगा। इसके अलावे डिप्लोमेटिक इनक्लेव 2 के बारे में भी बताऊंगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए इस चैनल Papa Construction को सब्सक्राइब कर दीजिए। लगभग 30 किलोमीटर के Dwarka expressway में 4 किलोमीटर का टनल, 10 किलोमीटर का एलिवेटेड रोड, इसके अलावे 20 फ्लाईओवर, 2 R O B and R U B, 11 underpass बनाया जाएगा। साथ ही दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पर 34 लेन का टोल प्लाजा भी बनाया जा रहा है। इस एक्सप्रेसवे को बनाने के लिए लगभग 13,000 पेड़ काटे गए थे, उसके बदले लगभग 1,30,000 पेड़ लगाए जाएंगे। इस एक्सप्रेसवे की सबसे बड़ी खासियत ये है, इस एक्सप्रेसवे के दोनों ओर 2.5 मीटर चौड़ी साइकिल कॉरिडोर भी बनाया जाएगा। साथ ही solar panel and rain water harvesting की भी व्यवस्था होगी। Dwarka expressway के स्टार्ट हो जाने से गुरुग्राम की वेस्ट दिल्ली एंड एयरपोर्ट से कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। मानेसर से एयरपोर्ट केवल 20 मिनट में पहुंचा जा सकता है। साथ ही इस एक्सप्रेसवे के बन जाने से गुरुग्राम के रियल एस्टेट बिजनेस को भी काफ़ी बूस्ट मिलेगा। लगभग 30 किलोमीटर लंबी इस मॉडर्न एक्सप्रेसवे का कंस्ट्रक्शन 5 पैकेज में किया जा रहा है, जिसका 2 पैकेज यानी कि पैकेज एंड पैकेज 3 गुरुग्राम में है, जबकि पैकेज 1, 2 एंड 5 दिल्ली में है। लगभग सभी पैकेज में कंस्ट्रक्शन स्टार्ट है और अगले साल तक कंप्लीट हो जाएगा। Dwarka expressway दिल्ली में महिपालपुर के शिव मूर्ति के पास एन एच एट, जो कि अब एन एच फोर्टी एट हो गया है, यानी कि दिल्ली जयपुर एक्सप्रेसवे से स्टार्ट होगी और गुरुग्राम के खेड़की दौला टोल प्लाजा के पास एन एच एट में ये एक्सप्रेसवे खत्म हो जाएगी। इस एक्सप्रेसवे से southern peripheral road, Delhi Jaipur highway and new Gurugram के कई सारे सेक्टर कनेक्ट होंगे। स्टार्टिंग में Dwarka expressway की प्लानिंग वेस्ट दिल्ली के द्वारका को गुरुग्राम से कनेक्ट करने के लिए की गई थी, इसीलिए इस रोड का नाम Dwarka expressway रखा गया था। आइए एक नज़र डालते हैं Dwarka expressway के हिस्ट्री पर।
वेस्ट दिल्ली का द्वारका, जो कि एशिया का सबसे बड़ा सब सिटी यानी कि कॉलोनी है, को गुरुग्राम, जिसे साइबर सिटी भी कहा जाता है, से कनेक्ट करने के लिए 2006 में एक अल्टरनेट रूट का विचार किया गया था। ये 18 किलोमीटर का सिग्नल फ्री रोड होगा, जिसमें 14 किलोमीटर गुरुग्राम में और 4 किलोमीटर दिल्ली में होता। 2008 में इस Dwarka expressway के लिए लैंड एक्विजिशन स्टार्ट हुआ और अप्रैल 2011 में इसका contract J S R construction private limited and India Bulls private limited को दे दिया गया और एक साल में यानी कि 31 मार्च 2012 को Dwarka expressway को कंप्लीट होना था। लेकिन लैंड एक्विजिशन में new Palam Vihar, sector 100, sector 101 and sector 103 जैसे कुछ एरिया में प्रॉब्लम आ रही थी, जिस कारण से काम रोक दिया गया। फिर मई 2015 में पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने लैंड एक्विजिशन से रिलेटेड सभी पिटीशन डिस्पोज कर दिया। उसके बाद इस एक्सप्रेसवे के अच्छे दिन आने लगे। जून 2016 में NHAI यानी कि national highway authority of India ने इस प्रोजेक्ट को एक्वायर कर लिया एंड इस रोड का नाम दिया गया N H two forty eight B B. उस समय तक लगभग 14 किलोमीटर के हिस्से में 6 लेन की रोड बनाई गई थी। NHAI ने जब इस प्रोजेक्ट को एक्वायर किया तो इसे और एक्सपेंड किया गया और CPR यानी कि सेंट्रल पेरिफेरल रोड और UER 2 यानी कि अर्बन एक्सटेंशन रोड को भी इसमें जोड़ा गया। उसके बाद भी काम स्टार्ट नहीं हुआ क्योंकि न्यू पालम विहार समेत जिस एरिया में लैंड एक्विजिशन में प्रॉब्लम थी उन्हें अल्टरनेट प्लॉट नहीं दिया गया था। फिर 28 मई 2018 को पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने हुडा यानी कि हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी को ऑर्डर दिया कि दो वीक के अंदर जो बहत्तर लैंड या हाउस ऑनर हैं उनको अल्टरनेट हाउस अलॉट किया जाए और ये ज़मीन NHAI को हैंड ओवर किया जाए। उसके बाद टोटल लैंड एक्वायर हो गया। अब इस एक्सप्रेसवे की टोटल लेंथ लगभग 29 किलोमीटर हो गया, जिसमें से लगभग 19 किलोमीटर गुरुग्राम में और 10 किलोमीटर दिल्ली में। फाइनली ये Dwarka expressway N H eight जो कि एन एच फोर्टी एट हो गया है से स्टार्ट होकर गुरुग्राम में एन एच एट पर ही खत्म होगी और फाइव पैकेज में इसका काम स्टार्ट हुआ है। दिसंबर 2018 में सभी पैकेज में काम स्टार्ट हो गया है और अगले साल सभी पैकेज में काम कंप्लीट हो जाने की उम्मीद है। अब बात करते हैं India international convention and expo centre की। लगभग छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए के एस्टिमेटेड बजट से दिल्ली के द्वारका के सेक्टर 25 में ये बनाया जा रहा है। इसमें national and international conferences, exhibition, trade shows and cultural events organise किए जाएंगे। इसमें एक किलोमीटर लंबा ग्रैंड फायर भी बनाया जा रहा है। इस कन्वेंशन एंड एक्सपो सेंटर को मेट्रो की एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन से भी कनेक्ट किया जा रहा है। आई आई सी सी टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो जल्द ही बनाऊंगा। आप कमेंट करके बताइए कि आप इसके बारे में क्या जानना चाहते हैं। दिल्ली के चाणक्यपुरी का डिप्लोमेटिक इनक्लेव आपने ज़रूर देखा होगा, जिसमें अलग-अलग कंट्री का एम्बेसी ऑफिस है। सेम डिप्लोमेटिक इनक्लेव द्वारका में भी बनाया जा रहा है, जिसमें 32 से ज़्यादा कंट्री का एम्बेसी ऑफिस होगा।
आज के वीडियो में बस इतना ही। आप कमेंट करके बताइए आज का वीडियो आपको कैसा लगा।